हाई आप लोग की काफी ज़्यादा आए आप कैसे बनाते हो किस तरीके से कस्टमर बैठे होते हैं कैसे आप भूमते हो साथ कुछ दिखाईए तो आज की वीडियो में साथ कुछ मैं दिखाने वाली हूँ यह है मेरा पारलर और यह है मेरी कस्टमर एंड मैं यहां पे इनका स दीख हाई हैं किस तरीके से बनाना है बतार माने पहले नोज के पास कि सारे को रिमूव कर लिए हैं अभी बनाऊंगी इनका आइप तो चलिए आइप्र स्टार्ट करते हैं तो इस तरह से पहले ऊपराउक को restart करना होता है थीश्यां आप HEY लेना है बस एक अच्छी सीштार तो पूरा उपर का सेफ देने के बाद से आपको कस्टमर को बोलना है वह आई प्रोज को अच्छे से उपर नीचे दोनों साइट से इस तरीके से खीचे अपनी हाथों से इस तरीके से देखें ओके और यहां पर मैं कैमरा सेट कर रहे थी मेरी स्टूटेंट निते हैं फकड़ा हुआ था अब इस तरीके से स्टार्ट करेंगे बनाना देखें बिल्कुल आराम आराम से कैसे धागे का डायरेक्शन है वह ध्यान दीजिएगा और इस तरीके से अराम अराम से धागी की जो कैंची बनी है उसके अंदर हेर को फसाना है और अच्छी सी सेव देते हुए हेर को धीर धीर रिमूव करना है तो इस तरीके से मैं बना रही हूं पूरी वीडियो एंड तक वाच कीजिएगा दूसरी वाली आइब्रो और भी अच्छे से क्लियर दीखेंगे आपको अच्छी तरीके से अराम अराम से आपको यह को रिमूव करना है तो अराम अराम से पूरे हेर को रिमूव करना है बिल्कुल पर जल्द बाजे नहीं करनी है और यहां पर मेरा हाथ आ रहा था बीच में तो फिर उपर शे कैमरे को इस तरीके से खुमाया गया एंड अच्छे से दिखाई दे रहा भी आपको कि कैसे हेर को रिमूव करना है अच्छे से समझ में आ रहा हो टाइटली बिल्कुल पकड़वाना है कस्टमर को ताकि उनको आपको जहां भी लगे कि एक्स्ट्रा है उनको आप अपने अकॉर्डिंग देखके निकाल लीजेगा तो यह वाली आइब्रू तो हमारी ओल्मूस्ट कम्प्लीट हो चुकी है अब जो आपको उपर से एक्स्ट्रा लगे उसको कट कर लीजेगा तो यह देखे बिल्कुल अराम अराम से मैंने बिल्कुल भी वीडियो को फास्ट नहीं किया है अब हुआ अब हटा त जहां भी एक्स्ट्रा यह दिक रहे हैं नंको लींव कर लेंगे और आइब्रों हमारी एक साइड की कंप्लीट हो चुक यह दो तक दूर्सी साइड कैसे बनाना है और बतातें ऊपर आपको एक्स्ट्रा पहले इनका देख लो किस तरीगी का यह बना है आइब्रो इनका उपर मुझे एक दो हेयर एक्स्ट्रा लग देते तो उसको मैंने फ्रेंट से निकाल लिया है इस दूपाइब्रो को यह इस तरीक से बना सकते हो पीछे से पहले मैं इस तहरी के से पेखने वाले इसको निकाल दिया है तो इनको पकड़ने नहीं आ रहा था फिर मैंने इनको समझाया कि ऐसे पकड़ना है तो इस तरीके से पकड़ लिया है अब हम यहां पे हेर को निकालना स्टार्ट करेंगे तो अभी इनको पहले नीचे से निकाल दिया है कि कैयर दिताइए बाद दिगाने शुड़ना माम अदेश तो इस तरीके से निकालना है इस तरीके से पकड़ना भी इस सब्चमे भी से सेब देंगे आइबू को अग वह कि बहुत सारे पादलसर पूछ देड़ी डे बाय देध है तो अगर आप नहीं देख रहे हूं तो प्लीज जा के देखिएगा तो इस तरी के से धागे की कैंची में हेर को फसाना है और निकाल देना हेर को और चीजी सेफ देते हुए आप बीच में पकड़वाएंगे ताकि सेफ हमारी जो है वो बिगडे नहीं ओके तो इस तरी के से नीचे से हमने आइब्रो को बना लिया है उपर का भी सेफ देंगे बहुत अच्छे से और इलकुल आराम आराम से तो हमारी से पच्छे से बन गई तो इस तरी के से हेर को रिमू किया है अब नीचे से हमारी जो सेप थी हो बिल्कुल परफेक्ट बन चुकिए दोनों साइट से नोज के पास के हेल को रिमूव करेंगे इस तरीके से अब उपर का जो बचा वा उपर का जो सेप हमने अभी नहीं दिया था तो उसको सेप देंगे उपर से करें करें तो आपको मेरा पारलर कैसा लगा आप बहुत सारा कमेंट आदा था कि मैं अपना पारलर दिखाई एंड किसे किसे आप काम करते हो वह दिखाई तो आज की वीडियो में आपको सब कुछ दिख गया होगा सब कुछ किलिए हो गया होगा कैसे मैं काम करती हूँ और कैसा मेरा पारलर है चोटा सा पारलर मैंने उपन किया इस सेड़ हमारी सिलाई मसीन दख्की होई है यह मैं सिलाई भी सिखाती हूँ यहाप आप एक्षा और कैया सबस्क्राइब दिखाऊंगी अप वीडियो च्छाँ ज्याद सेर दिए गा एक्स्टा हेयर को मैं इस तरीके से जाड़ दे रही हूं जो भी निकले वेयर थे एंड जो इंका इब्रो का लुक था वो कुछ इस तरीके का बना था कैसा लगदाया कामें बॉक्स में जरूर बताएगा विडियो पसंद आई हूं तो लाइक जरूर कर दीजेगा सेयर भी कर किये और मुझे जादर जादर सपोर्ट किये थैंक्स पर वाचिंग लाव यौल बाई बाई